को राम रसिक रस पियहुगे, पियहुगे जुग जियहुगे। फल लंकृत बीज नहीं बकला, सुख पंछी तहाँ रस खाई। चुए न बुंद अंग नहीं भीजे, दास भंवर सब संग लाई। निगम रसाल चार फल लागे, तामे तीन समाई। एक दूरी चाहे सब कोई, जतन जतन काहो बिरले पाई। पंक्तियां बड़ी मधुर हैं। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं, दो प्रकार के भक्त होते हैं। एक तो भंवरे जैसे भक्त होते हैं और दूसरे सुआ पंछी जैसे भक्त होते हैं। जो भंवरे जैसे हैं, आसपास मंडराते हैं, घूमते हैं, लेकिन वे राम फल का रसास्वादन नहीं कर पाते। जो तोता पंछी जैसे भक्त हैं, वे श्रद्धा रूपी चोंच के द्वारा भक्ति के फल का रसास्वादन करते हैं, क्योंकि श्रद्धा विहीन भक्ति ऐसे होती है जैसे प्राण विहीन शरीर। शरीर में प्राण नहीं है, शरीर कोई काम का नहीं है। ऐसे आपकी भक्ति में श्रद्धा नहीं है तो आपकी भक्ति भी कोई काम की नहीं है। भक्ति को मुक्ति की चाबी कहा गया है। रामचरितमानस में भक्ति को स्वतंत्र बताया गया है। स्वतंत्र इसलिए कहा गया है कि भक्ति किसी भी उम्र में और कोई भी व्यक्ति कर सकता है। 5 वर्ष की उम्र में ध्रुव ने भक्ति तपस्या किया था। बचपन में प्रहलाद ने भी भक्ति किया था। कितनी माताएं बहनें अपने बच्चों को गुरु दीक्षा लेने से मना कर देती है कि अभी छोटा है, रहने दो। और जब वो बड़ा हो जाता है तो दारू मांस मछली में गुरु मंत्र ले लेता है अपने आप, उसमें नहीं रोक पाते हैं। गुरु से गुरु मंत्र लेने में ब्रेक लगा दिया। अब दारू से मंत्र लिया है, दारू पीता है, अब माँ बाप का ब्रेक नहीं लगता है। जब शराबी हो गया तब फिर गुरु के पास आते हैं कि लड़का तो बिगड़ गया, अब आप ही जानो, बिगाड़ा है तुमने, अवसर दिया है। बचपन से उसको भक्ति में जोड़िए।
कोमल पौधे को जिधर झुकाओ उधर झुक जाता है, लेकिन वही पौधा जब बड़ा हो जाता है उसकी शाखाएं कठोर हो जाती हैं, कड़ी हो जाती है, तो झुकाने से वो टूट सकता लेकिन झुक नहीं सकता है। बचपन में ही भक्ति से जोड़ देना चाहिए और गुरु से यदि उसको प्रेम हो जाएगा। अभी मध्य प्रदेश में समागम था, एक सज्जन अपने बेटे को लेकर आए और कहने लगे, बेटे की वजह से हम भी सत्संगी हो गए। ये मोबाइल के यूट्यूब में बहुत प्रवचन सुनता है। तो मैंने इसको एक दिन कहा, तू क्या सुनता रहता हर समय? तो बोला, पापा आप भी सुन लो। तो सुनाया इसने 1 घंटा तक। मैंने कहा, ये तो बहुत अच्छा सत्संग सुनाते संत जी। तो आपका सत्संग बड़वन फंटा में था, हम बाप बेटे दोनों आए हैं। बेटे की वजह से हमारी श्रद्धा बढ़ी है। मोबाइल प्रायः लोगों के पास में रहता है, लेकिन मोबाइल में सत्संग कौन कौन सुनता है, कौन कौन फिल्म देखता रहता है, कौन कौन मूवी चलाता रहता है। कितने लोग तो उसमें सांप और बाघ और भैंसा देखते रहते हैं। धीरे धीरे खुद भी भैंसा बुद्धि हो जाती है। <laughs> कोई भी चीज़ है संसार की, हर चीज़ दो प्रकार का कार्य करती है। यदि उसको गलत यूज़ करोगे तो आपका नुकसान करेगा, अगर उसे सही यूज करोगे तो आपको उससे सफलता और सुख दोनों मिलेंगे। मोबाइल जब से आया है, माँ बाप भी परेशान रहते हैं कि छत पे चढ़ करके ये चुपके चुपके किससे बात करता है। सब सो गए हैं, रात में एक टांग टेढ़ी करके बात कर रहा है। माँ बाप का कंट्रोल भी समाप्त हो गया है। साधु समाज में भी कंट्रोल समाप्त हो गया है, क्योंकि साधु के पास भी मोबाइल है, अगर उसकी बुद्धि ठीक से कंट्रोल नहीं है, इधर उधर भी बात करता रहता है। कितने साधु तो अपने परिवार में बहुत बात करते हैं, मम्मी से बात करेंगे, फिर भाभी से करेंगे, फिर छोटी वाली भाभी को ढूंढेंगे, और फिर भतीजे, फिर घर की जो भैंस वैंस उससे भी बात करेंगे, भैंस तो ठीक है। दुनिया भर की बात करते रहते हैं। कितने साधु लोग अपने रिश्तेदारों को ढूंढ ढूंढ के फोन लगाते रहते हैं।
घर तो छोड़ दिया लेकिन घर का मोह नहीं छोड़ पाए। घर के मोह में पड़ोगे, आप जिस कार्य को करने के लिए निकले हो उसमें भी सफल नहीं हो पाओगे। और ये घर के लोग कोई हेल्प भी नहीं करेंगे, कौन मदद करेगा? अभी मैं देखता हूँ जो लोग साधु बन गए हैं, उनके परिवार के लोग उनको देखने भी नहीं आए हैं कि ये रहता कहाँ है, भीख मांगता है कि भंगी हो गया है कि महान बन गया है कि क्या करता है, इसकी दशा है कि दुर्दशा है। वो उसके आश्रम में देखने भी नहीं गए। और कभी ये भी नहीं हुआ कि 10,000 की गड्डी दिया हो कि लो खर्च कर लेना बेटा, कभी बीमार हो गए, कुछ नहीं, बस थोड़ा नाक की रेमट निकाल कर डाल दिया। अरे जब से तुम चले गए बहुत दुख है, बस <laughs> बस इतने होता है। <laughs> बस वो नाक की रेमट लेकर आ गए, साहेब जी लिए जा रहे हैं, चाटो जाकर सड़क पर। है क्या वहां? जहां आश्रम है वहां से मेरी जन्मभूमि पास में है। हमारे जन्मभूमि में 5-6 संत थे, पहले से संत थे, लेकिन वो जहाँ भंडारा होता था चले जाते थे, खा लेते थे, फिर आकर घर में अपना कमंडल बजाते रहते। मैं संत बनने लगा तो मेरे घर के बोले, अरे वो 5-6 संत गांव का है, वो तो सब बेकार है, तुम कहाँ वो उसके साथ लंगोटिया बांधे घूमोगे। मैंने कहा हमें बनने दो आप, जिस दिन से निकलूंगा घर की तरफ मुड़ के देखना नहीं, मोह नहीं करना, पूरी ताकत से जुटना है संत लाइन में। पास में है 36-37 किलोमीटर पर घर। मेरे माँ बाप के अलावा और सगे भाइयों में भी आधे भाई लोग आए हैं, आधे वो भी नहीं आए हैं, देखने नहीं आए कि ये भूखों मर रहे हैं कि इनकी दुर्दशा हो रही है। और मेरे बड़े पिताजी और छोटे पिताजी वो तो ज़िंदगी में आए ही नहीं, पास में गांव है। तो मैं समझ गया, अगर हम खुद ही अपने आप को सफल नहीं करेंगे, ये कोई चाचा चाची माचा माची भाभा भाभी काम आने वाले नहीं है। पूरी ताकत से इसी में हम लग गए। अब जब सफल हो गए तो रिश्तेदार भी खोद खोद के रिश्ता दूसरों को बताते हैं, अरे वो राष्ट्रीय संत जो है ना, वो तो हमारे मामा के लड़के हैं।
बहुत परिचय लोग हमारा देते हैं, क्योंकि अब जिस जिले में आश्रम है, उत्तर प्रदेश के कम से कम 20 कलेक्टर हमारे से जुड़े हुए हैं, 40-50 तो सब कलेक्टर जुड़े हुए हैं, तहसीलदार सैकड़ों जुड़े हुए हैं, पटवारी तो 200-300 जुड़े हुए हैं। तो सब लोग कहते हैं अरे बहुत बड़ा प्रभाव है, प्रभाव, लेकिन कौड़ी दिया नहीं है। भूखों मर जाओ चाहे नंगे घूमो, कोई काम नहीं आएगा। इसलिए संत को संत लाइन में ही पूरा दिमाग लगाइए, उसी में मन लगाइए। कितनी लड़कियों का विवाह हो जाता है, ससुराल जाती है, रोज अपनी माँ को फोन करती है, मम्मी तुम ठीक हो? हाँ बेटी मैं तो ठीक हूँ, तुम्हारी याद आती है। हमको भी मम्मी याद आती है। बस <laughs> ये क्या कर रही हो, उसको बिगाड़ रही हो। याद आती है तो याद कर लो, याद आती है। नाक में क्यों बोलती रो रो करके फालतू बकवास। जितनी बहुएं बिगड़ी हैं उसमें सबसे बड़ा कारण उनकी माँ होती है। और जो लोग माँ बाप बन जाते हैं ना, वो समझते हैं हम बहुत बुद्धिमान हैं क्योंकि अब हम माँ बन गए। अरे माँ तो जानवर भी बन जाते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति जो ज़्यादा बुद्धिमान, वो न माँ बनता न बाप बनता है, वो अलग ही रहता है। ये बुद्धिमानी क्या है? बेटी से साफ बता दीजिए कि मेरे को बार बार फोन मत कर, अब मैं तेरी माँ नहीं हूँ, अब तेरी माँ तेरी सासू है। ये झूठा प्रेम, लब्बड़ झब्बड़ करना, लल्लो चप्पो करना, पुचकारना चुपकारना, लल्ली देवी बनाना, इससे सब मैटर बिगड़ेगा। अपने पति की गम खा, भोजन कम खा, नहीं तो गई है पत्नी बनकर, लौटेगी हथनी बनकर। सासू की बात सुन, जवाब मत दे। ससुर का सम्मान कर और जेठ और देवर से बात मत लड़ा, शांति से रह। तेरा यहाँ गुजारा अगर हो जाता तो तेरी शादी ही नहीं करते, यहाँ खाने कमी नहीं थी। रोज रोज फोन मत लगा, उधर ही रहना ठीक ठाक। बेटी को सहनशील बनाओ। कितनी माताएं कहती हैं अगर कोई दुख होगा तुरंत फोन करना, हम सब इंतजाम कर देंगे। तुम क्या इंतजाम कर दोगी?
तुम क्या, तुम अपना इंतजाम कर पाई हो? तुम खुद ही दुखी हो, तुम अपने पति से चिड़चिड़ मचा रखी हो, अपने सासू की टांग खींचकर वहां डालती हो घोरे में जाके, और उसको तुम ठीक कर दोगी? कुछ नहीं ठीक कर पाओगे। इसलिए संत बनो, पूरा मन लगाओ, और किसी रिश्तेदार से भी काम चलने वाला नहीं। आप भी गृहस्थ बने हो, अपनी गृहस्थी में मन लगाओ, और ऐसा मन लगाओ, उन्नति करो, विकास करो। पति की 4 बातें सह लो और पत्नी की 2 बातें सह लो, और घर में एक को बड़ा मान लो जो बुद्धिमान हो, समझदार हो, क्योंकि केवल मेहनत से मनुष्य उन्नति नहीं करता है। उन्नति का रहस्य अगर कहीं छिपा हुआ है, आज सावधानी सुनना इस बात को, आपके डिसीजन में उन्नति और सफलता का रहस्य छिपा हुआ है। डिसीजन किसे कहते हैं? इंग्लिश है ये डिसीजन। डिसीजन का मतलब होता है निर्णय लेना। निर्णय मतलब होता है फैसला लेना। फैसला का मतलब क्या होता है? क्या करना है, ये फैसला लेना है। अगर 500 का सामान कहीं भेजना है और 2000 का तेल फूक रहा है और सामान तुमने भेज दिया और दिन भर ड्राइवर लग गया, ड्राइवर ले लिया 250 और तेल फूंका 2000 का और 500 का सामान पहुंच गया और गाड़ी फंसी रही 5000 की, 5 लाख की, तो ये मूर्खता का निर्णय है, ये डिसीजन आपका गलत है। फ़ोन करके बता दो, उधर ही सामान खरीद लेंगे, 500 रुपये हम दे देंगे, गाड़ी नहीं आएगी, ड्राइवर नहीं आएगा, ना डीजल फूकेंगे, सीधी बात। ये डिसीजन लीजिए और एक निशाने में कई फाइनल काम होने चाहिए। स्मरण शक्ति को भी बढ़ाओ, भुलऊ राम मत बनो, मेमोरी स्ट्रांग करो, लंबी सांस खींचो। याद शक्ति अगर कम है, लंबी सांस। किसी के दबाव में भोजन मत खाओ। एक मिनिस्टर के यहाँ मैं रात ठहरा, सवेरे वो खाने के लिए बैठा तो उसकी पत्नी एक तसला भर सलाद वलाद काट के रखी और उसमें से खा रहा था। मैं तीसरी मंजिल की छत से झांक रहा था। तो मैंने मिनिस्टर से पूछा वजन कितना है? बोले 1.5 कुंटल। खाते कितना हो? बोले 5 किलो। हमने कहा इतना कैसे खाते हो? बोले श्रीमती जी जितना दे देती है वो सब हम खा लेते प्रेम से। अब श्रीमती सोच रही है पति ज़्यादा खाएगा तो ज़्यादा बलवान बनेगा। बलवान नहीं बनेगा, ज़्यादा खाने से आदमी ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, ज़्यादा खाने से बुद्धि भी कमज़ोर हो जाती है।
तो बुद्धिमान जो स्त्रियां हैं वो अपने पति को ज़्यादा खिलाती हैं ताकि ये बुद्धिहीन हो जाए, जो मैं कहूँ वही करना शुरू करे। इसलिए पति लोग सावधान रहें, ज़्यादा कृपया मत खाइए और वो चीज़ मत खाइए जो नुकसान करती है आपको, क्योंकि आप जानते हैं मेरे शरीर को क्या सूट करता है। इतनी गाड़ियां हैं, कोई पेट्रोल गाड़ी है, कोई गैस से चलती है, कोई डीजल से चलती है, कोई केरोसिन से चलती है। तो आप समझो आपकी गाड़ी पेट्रोल गाड़ी है कि डीजल गाड़ी है, गैस गाड़ी है कि बैटरी से चलती है, आपको समझना पड़ेगा। अब जो आ गया सो खाए बैठे आप, तो आप हमेशा अस्वस्थ रहेंगे। युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवत दुःखः। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, जिसका आहार और विहार यथा योग्य होता है, जिसके कर्मों की चेष्टा यथा योग्य है, जिसका शयन जागरण यथा योग्य है, और जो बिना बताए हुए अपने लायक कार्य को करना शुरू कर देता है, उस व्यक्ति के सब दुख मिट जाते हैं और उसका योग सिद्ध हो जाता है। वह व्यक्ति कभी दुखी नहीं रहता है, हमेशा सुखी हो जाता है। बुद्धिमान व्यक्ति इंतजार नहीं करता है कि हमको लोग बताएं तब हम कार्य करें। बुद्धिमान व्यक्ति अपने लायक कार्य को स्वयं खोज लेता है और करना शुरू कर देता है। याद रखना, जितने तुम कार्य करते हो उन्हीं कार्य के अनुसार तुम्हारा महत्व बढ़ता है, मूल्य बढ़ता है। जिस दिन तुम कार्य करना बंद कर दोगे उस दिन तुम्हारा मूल्य गिरना शुरू हो जाएगा। इसलिए जिंदगी भर कार्य करते रहो।